करेंगे conductivity in electrolytic cell electrolytic cell में conductivity को जरा समझते हैं क्योंकि electrolytic cell में electrolytic solution होता है उसकी conductivity माइने रखती है और अगर वो conduct नहीं करेगा तो cell कहां कैसे करेगा तो जो आपने solution डाल के रखा है उसकी conductivity की बात करते है सबसे पहले तो आप लोग मुझे बताओ कि resistance को कैसे लिखते हो that is resistance is equal to resistivity L by A ऐसे लिखते हो तो conductivity जो conductance होती है basically वो resistance के just opposite होती है आया समझ में तो मैं अगर 1 by R करते हूँ तो यह किसके बाराब निकलेगा 1 upon rho और साथ में होगा A by L 1 upon rho को बेटा कपा बोलते है इसी को conductivity कहा जाता है resistivity का just ultra conductivity होता है और यहाँ पर L by A को basically cell constant बोलते है X होता है तो उसको थोड़ा detail में पढ़ते है तो सबसे पहले तो आपको पता होना चीए कि यह formula बहुत important है जो मैं आपको अभी निकाल के भी दिखा चुका हूँ मैंने आपसे क्या कहा था कपा तो conductance किसके बराबर हो गया 1 upon rho यानि कि कपा into A by L are you getting my point A by L तो यहाँ से कर मैं कपा को बहार निकाल लूँ तो कपा किसके बराबर होगा C into L by A दिखाई दे रहा है सब लोगों को तो basically कपा का मतलब होता है conductivity, G का मतलब होता है conductance, L का मतलब होता है length of the electrode, A का मतलब होता है area between the electrode ठीक है, तो यह होता है यह formula बहुत important है generally हम लोग इसको कपा को कैसे लिखते है कपा is equals to conductance into cell constant यह बहुत important reaction है equation है जो आप लोगो ध्यान रखती है ठीक है, चलिए, अब हम चलते हैं आगे कपा बन अपन रो होता है जिसको हम लोग conductivity भी कहते हैं और यह बहुत important है, इसको specific conductivity भी कहते है अगर कोई पूछे की कपा का pure definition क्या है कपा is the conductance of लिख लो काम आएगा कपा is the conductance of सब बोलो, सारे बोलो जय माता दी प्रेम से बोलो जय माता दी कई लग कुछे सर आचानक से आपको क्या हो गया तो जलही जीवन है कपा का मतलब होता है conductance of 1 ml solution लिख लो काम आएगा conductance of 1 ml solution, उसको कपा का जाता है कई बचों को नहीं पता 1 ml solution के conductance को कपा का जाता है ठीक है, चलो, और इसकी unit क्या होती है more centimeter, महो centimeter inverse होती है वो उपर से भी आप निकाल सकते हो अब हम बात करते है factor affecting ionic conductance ionic conductance को कौन-कौन से factor effect करते है तो सबसे पहले तो strong electrolyte अगर electrolyte strong होगा तो उसका dissociation जादा होगा और उसकी conductivity भी जादा होगी जैसे NaCl की case में आपको पता है ये एक weak electrolyte है इस case में आपकी conductivity कम होगी ठीक है तो NaCl की case में जादा होगी AgCl की case में कम होगी क्योंकि AgCl sparingly soluble होता है दूसरा size पे भी depend करता है conductivity आप देखो यहाँ पर conductivity जो है वो size पे भी depend करती है यह भी बड़ा interesting है तो देखो यहाँ पर जरा चेक करो यहाँ पर क्या मतलब निकलता है जरा आप उसको चेक कर रहा है मेरे भाई को क्या हो गया तो finally क्या है यार यहाँ पर अपने आप चलते चलते चीजे बंद हो जाती है मिटिक के रंग चलो तो finally अब क्या सीन है जरा आप चेक करो साइज ओफ आयन पर भी डिपेंड करता है अगर आयन जितना छोटा होगा उसको विचरन करने में आसानी होगी देखो आप सिंपल सी बात है मैं आप से कहूँ कि आप माल लो कि आप दिल्ली में रहते हो कहा रहते हो दिल्ली में आपको भी पता है कि दिल्ली में बहुत जादा वो है ट्राफिक होता है सडकों पर बहुत जादा ट्राफिक होता है चोटी चोटी गलियां है उसमें से निकालोगे कैसे तो अगर मैं बोलू कि चलो आप आप कार खरीदोगे तो अगर छोटी छोटी गलियों में से अगर आप लोग कार निकालनी है तो आप जरह सोचोगे ना यह थोड़ी सोचोगे मैं चलो लेंबो की नहीं खरीदूंगा मैं फरारी खरीदूंगा तो छोटी छोटी गलियों से निकालूंगा आप गोगे सर मैं नैनो खरीदूंगा छोटी छोटी गलियों से मालो चांदी चोक से निकालना है तो नैनो आसानी से निकल जाएगी क्या फरारी निकल पाएगी नहीं तो बेसिकली यहाँ पर सीन क्या है सीन जितना छोटा आयन होगा वो आसानी से क्या कर पाएगा यह इंडिया है वाइस साप इधर उद्र चल पाएगा समझ में आ गया तो बेसिकली यहाँ पर फिर उसके बाद आता है नीचर ऑफ सॉल्मेंट ठीक है अगर कोई किसी सॉल्मेंट की विसकॉसिटी जादा ओती तो वो आएन को हिलने थोड़ी देगा अब मैं आपसे कहूं कि भईया एक कंटेनर में मालो पानी बर के रखा है दूसरे कंटेनर में शहद बर के रखा है अब दूसरे कोई तगाणी बर के रखा हैं तो वो आइन को बत homeless में असानी से तहर लोगें आप पाणी वा ले तलाब या पानी वाली जो जो भी स्विम्विंग पूल को दो स्विंग पूल बना दिया मैंने, एक पानी वाला स्विंग पूल और दूसरा मैंने शहद वाला स्विंग पूल बना है, शहद वाले स्विंग पूल में आप तैर पाओगे, आप हार बार निकलोगे, तट क्या निकल गई, ऐसे से करोगे, समझ मारा है, तो शहद वाले स् अब देखो greater the number of ions better the conductivity यह बात बिल्कुल सच है जितने आयन ज्यादा होंगे उसकी conductivity उतनी ज्यादा होगी मतलब गर बोलूँगे टू एम टू कैपिटल एम नसल सोलुशन है वो ज्यादा का मतलब न प्लस भी दो होंगे इनकी मात्रा ज्यादा है बगम बगड़ा ही ज्यादा होगी सिंपल सी बात है समझ में आ गया तो यह रीजन होता है अब लास्ट है टेंपरेचर टेंपरेचर बढ़ाने पर हमेशा अनी कंडक्टिविटी इंक्रीज ही होती है तो सबको पता है कि टेंपरेचर बढ़ा होगे तो कंडक्टिविटी बढ़ती है तो नॉर्मल बात है सबको पता है ठीक है अरे टेंपरेचर बढ़ा होगे यह इसका simple example देता हूं मैं आप लोगों को आपने कभी popcorn को जिसको फुल्ले बोलते है पंजाबी में popcorn को उछलते देखा है किस-किस ने popcorn की machine में popcorn को उछलते देखा बताओ मुझे popcorn पड़ा होता है नीचे से आप उसको तता-ता कर रहे हो तो temperature बढ़ा रहे हो तो वो उछलता है तप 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 आपको पता है कि popcorn उछलता क्यों है नीचे से temperature बढ़ा होगे तो आप भी उछल पड़ोगे कलको मालूँ आपको ना आपना अपनी girlfriend से बात करते करते किचन में उसकी girlfriend के तवे बेट गए आपको मालूम नीच पड़ा काला तवा था तवा बहुत बड़ा था आप एड़ गए उसके उपर है ना बात करते करते आपको होश नीदा पिछे जो उसकी मम्मी है उसने नोब घुमा दी और नोब घुमा दी और आपका जो तवा है वो ताता होने लग गया अब तवा जब गरम होगा तो आप उचल पड़ोगे ऐसे थोड़ी बैठेर होगे मैं तेरा आशिक इस तवे पर पिखल जाओंगा ऐसे थोड़ी बोलोगे कपा क्या है कंडक्टिविटी अपन कैपिटल एंड कैपिटल एंड एटा इस कोंसेंट्रेशन तो आप लोग याद रखेंगा बहुत इंपोरेंट हो इसकी उनिट होती है सामन सेंटीमेटर स्कूर मोल इनवर्स यह फॉर्मला बहुत इंपोरेंट है 1000 इनट्व कंडुक्टिविटी या नगी कपा डिवाट याम का मतलब होता कॉनसेटरीशन तो कपा जो इनए उसको सैंटीमीटर सामन सैंटीमीटर में ही रखना पड़ता है और मुलार SI को मोल पर ल् में क्या relation होता, that normality is equals to molarity into n factor, अगर आप लोगों को n factor निकालनी आती है, तो आप असानी से आप क्या कर सकते हो, यह formula का use करके equivalent conductance भी निकाल सकते हो, ठीक है